दोस्तों 2021 में बिहार में कौन कौन सी वैकेंसी आएगी और कितने पदों पर वैकेंसी आएगी, उसी से संबंधित आज के डेट का न्यूज़ देख लीजिए। साथ में आप लोगों को यह भी बताएंगे कि टेंथ पास पर कौन कौन सी वैकेंसी आएगी, बारहवीं पास पर कौन कौन सी वैकेंसी आएगी और ग्रेजुएशन लेवल पर कौन कौन सी वैकेंसी आएगी। तो चलिए सबसे पहले कृषि विभाग से संबंधित न्यूज़ देख लीजिए। यह आज के डेट का न्यूज़ है। ग्राम पंचायत स्तर से लेकर मुख्यालय स्तर के कार्यालय में बड़ी संख्या में बहाली होने जा रही है। कृषि मंत्री के आदेश पर सभी विभाग, निदेशालय और जिला अपने अपने कार्यालयों में रिक्त पदों की गणना कर रहे हैं। वर्ष के अंत तक विभिन्न श्रेणी के 1500 से अधिक पदों पर बहाली की प्रक्रिया शुरू होने की उम्मीद है। तो कृषि विभाग के अंतर्गत 1500 से अधिक पदों पर वैकेंसी आएगी। इसके बाद यहाँ पर पशुपालन एवं मत्स्य संसाधन विभाग से संबंधित देख लीजिए तो 600 से अधिक पशु चिकित्साधारी की बहाली की जानी है। तो यह वेटनरी डॉक्टर से रिलेटेड है। बाकी यहाँ पर जो नॉर्मल है टेंथ पास पर 1200 पदों, तो चतुर्थ श्रेणी कर्मियों के 1200 पदों की बहाली प्रक्रिया भी शुरू होने जा रही है। मत्स्य निदेशालय भी अपने यहाँ रिक्त पदों की रिक्तियों की गणना कर रहा है। तो 1200 यह जो पोस्ट है Bihar SSC group D के थ्रू यह बहाली आएगी 1200 से पदों पर। और इसका जो क्वालिफिकेशन रहेगा ग्रुप डी के लिए टेंथ पास, अगर आप टेंथ पास है तो फॉर्म भर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर देख लीजिए राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग, तो इसी साल 5000 से अधिक पदों पर बहाली करने जा रहा है। भूमि सर्वेक्षण के लिए दूसरी सूची जारी कर करीब 2000 पदों पर अमीन, कानूनगो और एसएसओ की नियुक्ति की जाएगी। सभी अंचलों के मॉडर्न रिकॉर्ड रूम के लिए सैंतीस सौ अड़तीस डाटा एंट्री ऑपरेटर की बहाली की जाएगी। तो डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए जो है बारहवीं पास, अगर आप बारहवीं पास है तो यहाँ पर आपका सिलेक्शन हो जाएगा। और यहाँ पर डिटेल्स में देख लीजिए, कुछ विभाग के बारे में नहीं भी बताया गया है, जैसे पुलिस विभाग में पुलिस कांस्टेबल daroga की वैकेंसी कब तक आएगी, इसके बारे में भी आप लोगों को बताएंगे। तो जाने किस विभाग में कितना है मौका। तो यहाँ पर कृषि विभाग, पशुपालन एवं मत्स्य संसाधन विभाग, राजस्व विभाग का देख लीजिए। बाकी यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर स्वरोजगार के बारे में दिया हुआ, बाकी यहाँ पर bpsc से संबंधित है। तो सड़सठवीं bpsc की vacancy kab aaega आगे दिया हुआ है। तो यहाँ पर इकतीसवीं न्यायिक सेवा प्रतियोगिता परीक्षा के बारे में है, दो सौ इक्कीस पदों के लिए जल्द ही नई तिथि निकलने वाली है। मुख्य परीक्षा के रिजल्ट निकल जाने की संभावना है, बल्कि साक्षात्कार के बाद अंतिम रिजल्ट भी आ सकता है। तो ये इसी वर्ष कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर है पैंसठवीं, तो पैंसठवीं का मेंस एग्जाम का रिजल्ट आना बाकी है और पैंसठवीं भी इसी साल कंप्लीट हो जाएगा। तो पैंसठवीं संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा का मुख्य परीक्षा हो चुकी है, जिसका रिजल्ट भी जल्द आने की संभावना है। तो यह रिजल्ट जो है जुलाई में आ जाएगी और इस वर्ष इस परीक्षा का भी साक्षात्कार लेकर अंतिम रिजल्ट प्रकाशित करने की संभावना है। और इसमें रिक्तियों की संख्या 550 है। बाकी यहाँ पर छियासठवीं से रिलेटेड है, तो पीटी एग्जाम का रिजल्ट दे दिया गया, मेंस का फॉर्म भी भरा गया है और अभी इसका मेंस एग्जाम होना बाकी है। तो इसके पीटी का रिजल्ट आ चुका है, मुख्य परीक्षा का आवेदन लिया जा रहा है। मुख्य परीक्षा का रिजल्ट प्रकाशन कर इसके साक्षात्कार को भी इसी वर्ष ले लिए जाने की और अंतिम रिजल्ट वर्ष के अंत तक या अगले वर्ष के शुरुआत में आने की संभावना है। तो ये अगले साल जनवरी फरवरी तक कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद है सड़सठवीं से रिलेटेड, तो सड़सठवीं का वैकेंसी आना बाकी है। तो bpsc के कैलेंडर के अकॉर्डिंग जुलाई 2021 में यहाँ पर नोटिफिकेशन जारी करना था, लेकिन अभी तक कोई भी विभाग से वैकेंसी का डिटेल्स नहीं आया है। कोरोना के कारण से सभी विभाग ऑफिस बंद था, तो यहाँ पर जून लास्ट या फिर 15 जुलाई तक सभी विभाग से वैकेंसी का डिटेल्स आ जाएगा। तो जुलाई में तो कम चांस है, लेकिन अगस्त 15 अगस्त तक फर्स्ट सेकेंड वीक में सड़सठवीं का नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाएगा। और एग्जाम जो है पहले अक्टूबर में संभावित था, अब अक्टूबर में ही होकर के नवंबर लास्ट नहीं तो दिसंबर फर्स्ट सेकेंड वीक में ले ली जाएगी। इसके बाद है शुरू आने की संभावना है। रिक्तियाँ भी अब शुरू नहीं हुई है, लेकिन इसमें भी हज़ार से अधिक रिक्तियाँ होने का अनुमान लगाया जा रहा है। और कितने पदों पर वैकेंसी आएगी तो यहाँ से आप देख सकते हैं हज़ार। अगर हज़ार नहीं रहता है तो छः सौ से लेकर लगभग सात सौ के बीच जरूर पद रहेगा, इतने पद। इसके बाद यहाँ पर और आगे का देख लीजिए, सिविल इंजीनियरिंग से संबंधित है, bpsc से रिलेटेड ही है। तो सिविल इंजीनियरिंग प्रतियोगिता परीक्षा 2017 के इस विज्ञापन के अंतर्गत पीटी और मुख्य परीक्षा के बाद अब साक्षात्कार अंतिम दौर में है और इस महीने का अंत या अगले महीने इसका रिजल्ट आने की संभावना है। और इसमें 1200 पद है। बाकी यहाँ पर पॉलिटेक्निक कॉलेज से रिलेटेड है। पॉलिटेक्निक और इंजीनियरिंग कॉलेज में शिक्षक नियुक्ति। bpsc ने प्रदेश के विभिन्न राजकीय इंजीनियरिंग कॉलेज, पॉलिटेक्निक संस्थानों में विभिन्न स्तरों के शिक्षक, विभागाध्यक्ष, प्राचार्यों के लगभग 3500 पदों पर अलग अलग विज्ञापन के माध्यम से नियुक्ति की प्रक्रिया चला रखी है, जिनमें से अधिकतर इस वर्ष तक पूरे हो जाने की उम्मीद है। बाकी यहाँ पर बीटीएससी से रिलेटेड है, बिहार तकनीकी सेवा आयोग। तो जेई काउंसलिंग राज्य सरकार के विभिन्न विभागों में लगभग तिरसठ सौ जेई की बहाली के लिए जेई यानी जूनियर इंजीनियर, तो काउंसलिंग संपन्न हो चुका है और रिजल्ट तैयार करने का काम अंतिम चरण में है। इसके बाद यहाँ पर है एक दो महीने में इनके आ जाने की संभावना। बाकी यहाँ पर डॉक्टर से रिलेटेड है, तो इसका भी काउंसलिंग चल रहा है। चिकित्सकों की काउंसलिंग, सामान्य चिकित्सा पदाधिकारी, विशेषज्ञ चिकित्सा पदाधिकारी के कुल 5000 पदों पर नियुक्ति के लिए इसी महाआवेदन लिया गया है। इस वर्ष काउंसलिंग पूरी कर इनकी नियुक्ति भी हो जाने की संभावना है। और यहाँ पर मत्स्य प्रसार पदाधिकारी बीटीएससी के थ्रू वैकेंसी निकाला गया, तो इसके बारे में भी यहाँ पर दिया हुआ है। मत्स्य पदाधिकारी, फिजियोथेरेपिस्ट, इसके बाद यहाँ पर है, इनमें से हर वर्ग में लगभग तीन सौ तीन सौ रिक्तियाँ हैं, इनका भी इसी वर्ष काउंसलिंग होकर नियुक्ति होने की संभावना है। तो इसमें मार्क्स बेसिस पर सिलेक्शन होगा, एग्जाम नहीं है। इसके बाद है नर्सिंग कॉलेज में ट्यूटर, इनके एक सौ सड़सठ पदों के लिए काउंसलिंग पूरी हो चुकी है, जल्द ही रिजल्ट निकलने वाला। अब जो है यहाँ पर अभी तक जो भी आप देखें इसके लिए विशेष क्वालिफिकेशन चाहिए, जैसे बीटीएससी में जूनियर इंजीनियर के लिए डिप्लोमा चाहिए, इस तरह से था। अब यहाँ पर जो bihar ssc के थ्रू जो भी बहाली आती है बिल्कुल नॉर्मल रहता है। टेंथ पास है तो ग्रुप डी का फॉर्म भर सकते हैं, बारहवीं पास है तो इंटर लेवल ग्रेजुएशन की है किसी भी विषय से तो cgl कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल का फॉर्म आप भर सकते हैं। तो bihar ssc से रिलेटेड यहाँ पर दिया हुआ है।
प्रथम इंटर स्तरीय प्रतियोगिता परीक्षा लगभग तेरह हज़ार दो सौ पदों के लिए ली जाने वाली इस प्रतियोगिता परीक्षा के मुख्य परीक्षा के आधार पर छात्रों की मेधा सूची तैयार की गई है। इनमें से ज़्यादातर पदों के लिए टाइपिंग टेस्ट, कुछ पदों के लिए फिजिकल टेस्ट है। फॉरेस्ट गार्ड के लिए टाइपिंग, फॉरेस्ट गार्ड के लिए फिजिकल है, बाकी अन्य पोस्टों के लिए टाइपिंग है। कुछ ऐसे भी पोस्ट है जिसमें सिर्फ मार्क्स बेसिस पर सिलेक्शन होगा। तो मेंस एग्जाम ले लिया गया है, टाइपिंग और फिजिकल होना बाकी है। तो ये भी तेरह हज़ार दो सौ पर कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद नई वैकेंसी दी जाएगी। तो बाकी यहाँ पर और है जिनकी प्रक्रिया जल्द शुरू होगी, इनके बाद अंतिम नियुक्ति की जाएगी। और यहाँ पर bihar ssc से रिलेटेड ही है, उर्दू अनुवादक, सहायक उर्दू अनुवादक, राजभाषा सहायक 2019 में वैकेंसी दिया गया था, तो यहाँ पर रिजल्ट आना बाकी है। तो जल्द ही इसका रिजल्ट दो तीन महीने में दे दिया जाएगा। इसके बाद है द्वितीय इंटर स्तरीय सेकेंड bssc inter level से संबंधित, तो यह नई वैकेंसी दी जाएगी। तो इसका विज्ञापन भी इस माह के अंत तक आने की संभावना है। तो यह विज्ञापन जो है जून में ही आने की संभावना है। अगर जून में नहीं दी जाती है तो जुलाई में आ जाएगी, बहुत ज़्यादा लेट नहीं होगा। और यहाँ पर छब्बीस उनचास पद है, तो अभी सभी विभाग से वैकेंसी का डिटेल्स नहीं आया, इसलिए छब्बीस उनचास है। पिछली बार देखिएगा तो तेरह हज़ार पोस्ट पर वैकेंसी दिया गया था, तो इस बार भी आठ से दस हज़ार जरूर इसमें पोस्ट रहेगा, जिनमें इंटर स्तरीय सहायक, आंसू लिपिक, निम्न वर्गीय लिपिक आदि शामिल है। और एक नई वैकेंसी आने वाली है तृतीय स्नातक स्तरीय, 2019 से ही यह वैकेंसी आने वाली है, तो अभी तक नहीं दिया गया है, अब जल्द ही यह वैकेंसी दे दी जाएगी और इसी महीने आने की उम्मीद है। अगर इस महीने नहीं दी जाती है तो जुलाई में दे दी जाएगी। तो तृतीय स्नातक स्तरीय परीक्षा का विज्ञापन भी इस महीने के अंत तक आने वाला है। इसमें रिक्तियों की संख्या लगभग 2000 रहने की संभावना है। बाकी यहाँ पर बेल्ट्रॉन से हुई नियुक्ति, तो यह जो है कॉन्ट्रैक्ट बेसिस से संबंधित है। डाटा एंट्री ऑपरेटर अठहत्तर सौ चौरानवे, प्रोग्रामर पाँच सौ अड़सठ और कुशल मानव शक्ति छियासठ, कुल पचासी सौ अट्ठाईस। ये बेल्ट्रॉन से जो भी नियुक्ति होती है कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर। इस न्यूज में कुछ और विभाग के वैकेंसी का डिटेल्स नहीं दिया हुआ है, तो इसके अलावा कौन कौन सी वैकेंसी आएगी इसके बारे में भी देख लीजिए। तो टेंथ लेवल पर जो वैकेंसी आने वाली है bihar ssc group D की, लगभग चालीस हज़ार पदों पर वैकेंसी आने वाली है और बहुत ज़्यादा इसमें पोस्ट है। अगर आप टेंथ पास है तो इस फॉर्म को भर सकते हैं और एग्जाम बेस पर सिलेक्शन होगा। एग्जाम में टोटल 100 क्वेश्चन पूछा जाएगा ऑब्जेक्टिव टाइप का और एग्जाम बेस पर इसका सिलेक्शन है, सिर्फ एक ही आपको एग्जाम देना है। इसके अलावा बारहवीं लेवल पर जो वैकेंसी आने वाली है bihar ssc inter level की, इसमें भी लगभग आठ से दस हज़ार के बीच में लगभग पोस्ट रहेगा। पिछली बार 2014 में वैकेंसी आई थी तो तेरह हज़ार पोस्ट था और सात साल से वैकेंसी नहीं दिया गया है। इसके बाद ग्रेजुएशन लेवल पर जो वैकेंसी आने वाली है, एक हो गया bpsc, दूसरा है cgl कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल। तो cgl में लगभग 2500 पदों पर वैकेंसी आने वाली है और इसमें लगभग 1500 पोस्ट रहेगा सचिवालय सहायक का। ये हो गया ग्रेजुएशन लेवल पर। बाकी bihar police में कौन कौन सी वैकेंसी आएगी, तो bihar police में कांस्टेबल की हर साल वैकेंसी दी जाती है, तो इस बार भी लगभग 9000 पदों पर वैकेंसी आने वाली है। और इस बार सबसे मेन बात यह है कि सिलेबस में बदलाव कर दिया गया है। टेंथ पास टेंथ लेवल का ही क्वेश्चन पूछा जाएगा, लेकिन योग्यता है बारहवीं पास। अगर आप बारहवीं पास है तो इस फॉर्म को भर सकते हैं। पहले क्या था कि हार्ड क्वेश्चन पूछा जाता था, बारहवीं लेवल का पूछ दिया जाता था। इस बार टेंथ लेवल का ही क्वेश्चन पूछा जाएगा, सिलेबस में बदलाव कर दिया गया है। अगर आप इस बार भी बारहवीं पास हो रहे तो इस फॉर्म को भर सकते हैं। बाकी एक्साइज कांस्टेबल, जेल वार्डन सभी के लिए बारहवीं ही क्वालिफिकेशन है। एक्साइज कांस्टेबल की लास्ट टाइम 2015 में वैकेंसी आई थी और जेल वार्डन की भी 2015 में वैकेंसी आई थी। ये दोनों की वैकेंसी आने वाली है इस बार 2021 में और फायरमैन का पहले ही वैकेंसी दे दिया गया है तेईस सौ अस्सी पदों पर। तो एक्साइज और जेल वार्डन की वैकेंसी आप लोगों को जल्द ही देखने को मिलेगा। और आप लोग सबसे अधिक daroga की नई वैकेंसी का वेट कर रहे हैं तो इस बार 2021 में बहुत कम चांस है वैकेंसी आने की। अभी जो भी 2019-2020 में वैकेंसी दिया गया है तो 2018 में पोस्ट क्रिएट किया गया था और जो भी स्वीकृत पद था उस पर लगभग वैकेंसी दे दिया गया है, तो खाली नहीं है। और 2021 में अगर कोई नया पोस्ट क्रिएट किया जाता है तभी यहाँ पर वैकेंसी दी जाएगी। तो 2021 के लास्ट में आने का कम चांस है क्योंकि जो 2020 का वैकेंसी अभी तक पीटी एग्जाम भी नहीं लिया गया है, तो इसकी प्रक्रिया अगर आधा भी कंप्लीट हो जाता है तभी यहाँ पर नई वैकेंसी दी जाएगी। तो अगर 2021 में नहीं आती है तो 2022 में ज़रूर आएगी, मार्च अप्रैल में शुरू में ही आप लोगों को वैकेंसी देखने को मिल सकता है। इस बार 2021 में कम चांस है, बाकी और थोड़ा दिन वेट कर लीजिए, 2022 में ज़रूर वैकेंसी आएगी। और bihar ssc में पिछले सात साल से वैकेंसी नहीं आई है, लास्ट टाइम 2014 में ही वैकेंसी दिया गया था इंटर लेवल एवं ग्रेजुएट लेवल का। तो इस बार 2021 में लगभग पचास हज़ार पदों पर वैकेंसी आने वाली है। जो भी यहाँ पर ग्रुप डी हो गया, Bihar SSC CGL inter level, ये सब वैकेंसी इसी साल आ जाएगी दो तीन महीने में। और बिहार लाइब्रेरियन की भी लास्ट टाइम 2008 में वैकेंसी आई थी, तो 2008 के बाद नहीं दिया गया है, तो इस बार 2021 में लाइब्रेरियन की वैकेंसी आएगी। और इस बार जो है सिलेक्शन मार्क्स बेसिस पर होगा। bihar ssc के द्वारा एग्जाम ली जाएगी, एग्जाम आपको पास करना है और एग्जाम में मार्क्स के अकॉर्डिंग आपका सिलेक्शन होगा। तो बिहार में कोई भी वैकेंसी आएगी आप लोगों को अपडेट दे देंगे। अगर आप चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए, साथ में सभी एग्जाम की तैयारी भी करवाएंगे।